नमस्कार, अपना उत्तर प्रदेश लेकर मैं हूं आपके साथ संदीप निरंजन सरकार। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath know your army festival 2024 के उद्घाटन कार्यक्रम में पहुंचे। कार्यक्रम के मंच से लोगों को संबोधित भी किया। क्या कुछ कहा आपको सुनाते हैं।
नो your army festival 2024 के आज के समारोह में प्रदेश सरकार में मेरे वरिष्ठ सहयोगी जल शक्ति मंत्री श्री स्वतंत्र देव सिंह जी, lieutenant general NS Raja Subramani, GOC in C central command, lieutenant general Shri Mukesh Chadha ji, chief of staff, प्रदेश के मुख्य सचिव श्री दुर्गा शंकर मिश्र जी, प्रदेश के मुख्यमंत्री कार्यालय के सलाहकार श्री अवनीश कुमार अवस्थी जी, कार्यक्रम में उपस्थित उत्तर प्रदेश सरकार के पूर्व मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह जी, आज के समारोह में उपस्थित भारतीय सेना के हमारे सभी अधिकारीगण, हमारे सभी बहादुर जवान, समारोह में उपस्थित हमारे सभी सम्मानित अतिथिगण, उपस्थित महानुभाव और युवा साथियों, मैं सबसे पहले आज के समारोह के लिए भारतीय सेना को हृदय से बधाई देते हुए इसके इस वर्ष के आयोजन के लिए प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित सेंट्रल कमांड को चुना गया है। इसके लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी का, आदरणीय रक्षा मंत्री जी का और भारतीय सेना का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। नो your army festival 2024 के आज के समारोह में यहां पर आकर के मुझे आनंद की अनुभूति हो रही है। ये मेरे लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि देश की आबादी के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश के हमारे युवाओं को नजदीक से भारतीय सेना को जानने, उनके शौर्य और पराक्रम को नजदीक से पहचानने का अवसर प्राप्त होगा। यहां पर अभी जो प्रदर्शन हमारे सिख रेजिमेंट से जुड़े हुए इन बहादुर जवानों ने दिखाया है, भारत की प्राचीन युद्ध कला कैसे उस कालखंड में हमारे यहां पहले से ही युवाओं को इसमें पारंगत करके आक्रांताओं का जवाब देने के लिए तैयार किया जाता था। और मुझे प्रसन्नता है कि भारत की इस प्राचीन युद्ध कला को आज भारतीय सेना ने अपना हिस्सा बना करके न केवल उसे सम्मान दिया, बल्कि सिख गुरुओं के त्याग और बलिदान को भी एक नई प्रेरणा के रूप में पूरे भारतवासियों के सामने रख करके उस सर्वोच्च बलिदान को सम्मान देने का काम किया।
तो वहीं पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय कल्याण सिंह की जयंती पर पुष्पांजलि कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें CM Yogi Adityanath भी शामिल हुए और कल्याण सिंह को श्रद्धांजलि उन्होंने अर्पित की है। तो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जहां पर CM Yogi Adityanath ने श्रद्धांजलि कल्याण सिंह को अर्पित की है। कल्याण सिंह की जयंती के मौके पर उन्हें CM Yogi Adityanath श्रद्धांजलि अर्पित करने पहुंचे।
सीएम योगी ने कंप्लेंट व appeal tracking system enforcement commission software और मोबाइल ऐप का शुभारंभ किया। इस मौके पर सीएम योगी ने अपने संबोधन में क्या कुछ कहा, आपको सुनाते हैं।
और बहनों और भाइयों, उत्तर प्रदेश राज्य सूचना आयोग को अपने इस नवीन सॉफ्टवेयर और मोबाइल ऐप के लिए मैं हृदय से बधाई देता हूं। लोकतंत्र की एक कसौटी है कि जनता का शासन है तो जनता को त्वरित एवं समयबद्ध तरीके से न्याय प्राप्त हो सके, भ्रष्टाचार मुक्त व्यवस्था मिल सके, पारदर्शी शासन की व्यवस्था वह केवल भाषणों का मुद्दा न बने बल्कि व्यवहारिक धरातल पर भी उसे हम सब देख सकें। इन सब के लिए टेक्नोलॉजी आज के परिप्रेक्ष्य में कार्य के त्वरित निस्तारण को लेकर के, भ्रष्टाचार पर प्रभावी अंकुश लगाने को लेकर और समयबद्ध तरीके से मेरिट के आधार पर किसी भी कार्य को गुणवत्तापूर्ण तरीके से निस्तारण करने की दृष्टि से भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। सूचना का अधिकार 2005 इसी उद्देश्य से देश के अंदर लागू किया गया था कि कोई भी व्यक्ति शासन से संबंधित किसी भी कार्य को अपने उस अधिकार का सही उपयोग करते हुए शासन से जानकारी हासिल कर सके। अक्सर होता है हम घोषणाएं बड़ी बड़ी करते हैं, लेकिन सामान्य जीवन में हमें देखने को क्या मिलता है, एक मामले को कोई व्यक्ति निस्तारित करने के लिए भेजता है या शासन में या किसी भी संस्थान में, तो वर्षों वर्षों उन कार्य को वहां पे लगता है।
मैं अक्सर शासन से जुड़ी हुई बहुत सारी चीजों की इन बातों को देखता हूं कि टेक्नोलॉजी का उपयोग करके हम किसी नागरिक के जीवन में कितना आसान और सुगमतापूर्ण तरीके से उसके जीवन को हम एक नई राह दिखा सकते हैं। ये मुझे अक्सर शासन के विभिन्न कार्यों में देखने को मिलता है। आप पहले देखते रहे होंगे राजस्व से जुड़े हुए मामले कितना देर होता था। वरासत के मामले, पिता के बाद उसके पुत्र को वरासत स्वतःस्फूर्त भाव के साथ एक ऑटो मोड में होना चाहिए, लेकिन वह कुछ चंद कार्मिकों और अधिकारियों के अकर्मण्यता और उनके अनिर्णय के कारण वर्षों वर्षों फंसा रहता है। और फिर वर्षों वर्षों फंसने का मतलब उसमें नए विवाद खड़े होते हैं, नए लोग दावेदार खड़े होते हैं। और छोटे से, यानी जो छोटी सी समस्या, छोटी कोई समस्या नहीं थी, एक हक था, एक अधिकार था, उस अधिकार में नए दावेदारों का आने का मतलब एक नया विवाद खड़ा होना, और फिर वहीं से कानून व्यवस्था के लिए एक नया संकट भी खड़ा होता है। वरासत से जुड़े हुए मामले हो, पैमाइश से जुड़े हुए मामले हो, नामांतरण से जुड़े हुए मामले हो, एक स्वतःस्फूर्त भाव के साथ होने चाहिए। मुझे याद है जब 2017 में मैं आया था, मैंने इसी बात को पूछा था। मैं राजस्व विभाग की समीक्षा कर रहा था, मैंने इसी बात को लेकर पूछा था। मैंने कहा कि बताओ मुझे कि ये 12 लाख से अधिक मामले क्यों पेंडिंग पड़े हुए हैं वरासत से जुड़े हुए, पैमाइश में उससे ज्यादा मामले पेंडिंग थे, आखिर क्यों नहीं हम इसका समाधान करते हैं और कितने दिन होने चाहिए? 45 दिन के अंदर समस्या का समाधान होना है तो 45 दिन तक सभी लोग इंतजार करेंगे और फिर 45 दिन से उस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे, फिर वर्षों लग जाएंगे। शासन की मंशा स्पष्ट थी कि 45 दिन के अंदर उस समस्या का समाधान होना है, न कि 45 दिन से कार्रवाई प्रारंभ होनी है। लेकिन जब कोई जवाबदेही नहीं होती है तो 45वें दिन से वह कार्रवाई प्रारंभ होती है, फिर 45 वर्ष लग जाते हैं। और जब हम लोगों ने मिशन मोड पर कार्यक्रमों को किया, अगले 2 महीने के अंदर लाखों मामले स्वतःस्फूर्त भाव के साथ निस्तारित होते हुए दिखाई दिए। और फिर यहीं से हम लोगों ने शुरू किया था जन सुनवाई पोर्टल, IGRS portal का।
फिर IGRS portal में भी बहुत सारे लोग गांव में ऐसे थे जिनके पास उस समय स्मार्टफोन नहीं थे, या जो लोग उस पोर्टल के माध्यम से अपनी समस्या को नहीं शासन तक पहुंचा सकते थे, क्योंकि हर व्यक्ति जनता दर्शन में आए, हर व्यक्ति अपना एप्लीकेशन लेकर के यहां तक पहुंच जाए, हर व्यक्ति ईमेल कर ले, हम उसको उसके पास जो मौजूदा तंत्र है उस तंत्र का उपयोग करने का एक अधिकार दे सकें। तो हमने IGRS की अपनी पद्धति विकसित की कि वो अपने सिस्टम से, अपने स्मार्टफोन से एक शिकायत दर्ज कर सके, बता सके, और फिर सिस्टम इस बात के साथ जोड़ा गया कि वह इस बात को जवाबदेह बने कि आखिर कहां से इस समस्या का समाधान होना है।
स्वागत है, बढ़ते हैं खबरों में आगे। BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने हिमाचल के सोलन में अभिनंदन समारोह को संबोधित किया। क्या कुछ कहा सुनाते हैं।
बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। आज के इस कार्यक्रम में मंच पर उपस्थित हमारे पूर्व में रहे यशस्वी मुख्यमंत्री और मेरे वरिष्ठ सहयोगी श्री जयराम ठाकुर जी, हमारे बहुत ही कर्मशील, जुझारू और संवेदनशील अध्यक्ष श्री डॉक्टर राजीव बिंदल जी, हमारे प्रभारी अविनाश राय खन्ना जी, हमारे प्रभारी संजय टंडन जी, आप सबके लोकप्रिय सांसद और संसद में मेरे साथी सुरेश कश्यप जी, हमारे वरिष्ठ सहयोगी पूर्व में मंत्री रहे श्री सुखराम चौधरी जी, जिला के अध्यक्ष रतन पाल जी, पूर्व सांसद वीरेंद्र कश्यप जी, त्रिलोक कपूर जी, राजीव सहजल जी, गोविंद राम जी, लखविंदर राणा जी, परमजीत पम्मी जी, रीना कश्यप जी, बलदेव तोमर जी, नारायण सिंह जी, रश्मिधर सूद जी, श्रीमती डेजी ठाकुर जी, मंच पर उपस्थित सभी सम्मानित पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारी और हमारे वरिष्ठ नेतागण और मां शूलिनी के इस जिले में, इस नगर में उपस्थित देवी और सज्जनों और मीडिया के मेरे साथी, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के मेरे साथी, मेरा ये सौभाग्य है कि मुझे आज मां शूलिनी के इस पवित्र स्थान पर आप सब लोगों के दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। मैं सबसे पहले तो मां शूलिनी को नमन करता हूं और उनसे आशीर्वाद प्राप्त करके अपनी बात को प्रारंभ करता हूं। मित्रों, अभी मुझे बताया गया कि यह अभिनंदन समारोह है और आप सब लोगों ने जिस तरीके से जब से मैं हिमाचल में प्रवेश किया वहां से लेकर इस सोलन के पुराने बस स्टैंड तक जिस गर्मजोशी के साथ आपने मेरा अभिनंदन किया है, स्वागत किया है, उसके लिए सबसे पहले तो मैं पूरे करबत आप सबका धन्यवाद करता हूं। जो आप लोगों ने प्रेम दिखाया उसके लिए विशेष करके आपका धन्यवाद करता हूं। लेकिन मित्रों, यह अभिनंदन मेरा नहीं है, यह अभिनंदन कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष का नहीं है, यह अभिनंदन उस विचारधारा का है जिसके लिए चार चार पीढ़ियों ने अपने आप को खपा दिया और आज हम यशस्वी हम करके निकले हैं, उसको हमको नमन। और मैं उन चार पीढ़ियों को नमन करता हूं जिन्होंने अपना सारा जीवन पहले दिया और बाद में कमल के लिए सर्वस्व आहूत किया। ये उस विचारधारा की विजय का अभिनंदन है, इसको हमको समझना चाहिए। मित्रों, हमें राजस्थान में जीत मिली, हमें madhya pradesh में जीत मिली, हमें Chhattisagrah में जीत मिली, तेलंगाना में भी हम 7% से 14% पहुंच गए, दुगना हमने अपना वोट परसेंटेज बढ़ाया। मिजोरम में भी हमारे एमएलए डबल हो गए, 1 से 2 हो गए, जहां हमारा कुछ नहीं था कभी। लेकिन ये जो 3 राज्य हमने जीते, चुनाव से पहले मुझे कई बार जयराम जी का फोन आता था, यहां तो मीडिया वाले कुछ और बोल रहे हैं, madhya pradesh तो गड़बड़ा रहा है और Chhattisagrah तो गया। बोलिए, ऐसा बताते थे कि नहीं बताते थे? बोलते थे कि नहीं बोलते थे? राजस्थान शायद आ जाए।
और हमारे बहुत से भाई जो बड़े लंबे समय से टुकुर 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 बड़े इंतजार में बैठे कि अब आई बारी, अब आई बारी, अब आई बारी, वो बड़े खुश हुआ करते थे। और उस समय मैंने उनको कहा था, जयराम जी आपकी भी जरूरत है, आप भी आइए और madhya pradesh की जनता को, Rajesthan की जनता को और छत्तीसगढ़ की जनता को समझाइए कि जो इन्होंने हिमाचल में वायदा किया था, साल बीत गया, एक भी वायदा पूरा नहीं किया है। मैं धन्यवादी हूं इनका, इन्होंने madhya pradesh की जनता को समझाया, Rajesthan की जनता के समझ में आया, छत्तीसगढ़ की जनता को समझ में आया, और क्या समझ में आया कि काठ की हांडी बार बार नहीं चलाई जाती, झूठ बोल करके राजनीति नहीं चलती, लोगों को धोखे में रख करके राजनीति नहीं चलती, भोले भाली जनता को धोखे में डाल करके राजनीति नहीं चलती है। लोगों के साथ जुड़ना पड़ता है, उनकी सेवा करनी पड़ती है, उनकी तस्वीर बदलनी पड़ती है, उनकी तकदीर बदलनी पड़ती है, तब जाकर के राजनीति। और यह काम बखूबी हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने धरती पर उतार करके दिया है, इसलिए हमको विजय मिली। ये जो विजय है, दो ही बातें चली, madhya pradesh के दिल में मोदी, मोदी के दिल में madhya pradesh, दो ही बातें चली। क्या चली? ये मोदी की गारंटी है, और ये अगर मोदी की गारंटी है तो इस बात की गारंटी है कि ये गारंटी पक्की है। इस बात को समझ में आया, गारंटी पूरी होने की गारंटी, ये मोदी की गारंटी। मित्रों, और इसीलिए देखते ही देखते छत्तीसगढ़ में Congress साफ, madhya pradesh में ऑल टाइम रिकॉर्ड ब्रेक, और Rajesthan में भी कमल खिल गया, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई। यह प्रधानमंत्री मोदी जी के प्रति अटूट विश्वास, जिन्होंने भारत की राजनीति की संस्कृति बदल डाली, एक समय में राजनीति होती थी जब लोग काठ की हांडी चढ़ा करके अपना काम चलाते थे। आज समय बदल गया है, लोग धरती पर देखते हैं कि किसका कितना काम हुआ और लोगों को ध्यान में आया कि भूपेश बघेल गरीबों को दिया गया मोदी जी का कार्यक्रम को रोकने का, अटकाने का, लटकाने का, भटकाने का काम कर रही है। इसलिए छत्तीसगढ़ की जनता ने बघेल और उसकी सरकार को लटका दिया, अटका दिया, भटका दिया और घर वापस भेज दिया। ये हमको याद रखना चाहिए। Rajesthan में लोगों के ध्यान में आया कि ये गहलोत की सरकार महिलाओं पर अन्याय करने वाली सरकार है, भ्रष्टाचारी सरकार है, युवाओं से अन्याय करने वाली सरकार है। 19 बार पेपर लीक हो गया, कोई भर्ती नहीं हुई, भ्रष्टाचार पे भ्रष्टाचार, महिलाओं के साथ अत्याचार। Rajesthan की जनता ने कह दिया, गहलोत तुम घर बैठो, अब भजन जी आए हैं और वो भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री के रूप में काम करेंगे। ये फर्क है। और madhya pradesh में जो काम अच्छे हो रहे थे, आज वो बीमारू राज्य से निकल करके विकसित राज्य की ओर आगे बढ़ा। इन सब का नतीजा है कि आज भारतीय जनता पार्टी की तीनों की तीनों सरकारें बनी। और ये तीन सरकार, ये हैट्रिक, ये इस बात की गारंटी है कि 2024 में दिल्ली में भी हैट्रिक होगी और वहां भी हमारी मोदी जी की सरकार आएगी।
केंद्रीय मंत्री और आगरा से सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल ने पर्यावरण सजीव संदेश के लिए एक नई पहल की शुरुआत की। उन्होंने आगरा ताजमहल में पर्यटकों से भरी इलेक्ट्रिक गोल्फ कार्ट को शिल्प ग्राम से ताजमहल के गेट तक चलाकर पर्यटन और स्वच्छ हवा के प्रति जागरूकता बढ़ाने का संदेश दिया। इलेक्ट्रिक वाहनों का प्रयोग प्रदूषण को कम करने में उपयुक्त बताया। इस दौरान सांसद ने लोगों को आत्मनिर्भर और प्रदूषण मुक्त विकल्पों के प्रति प्रेरित किया, जो न सिर्फ स्वस्थता के प्रति ध्यान देने में मदद करेगा, बल्कि भविष्य की पीढ़ियों के लिए सुरक्षित और हरित हवा भी सुनिश्चित करेगा और साथ ही आगरा में पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित भी करेगा। तो वहीं थाना रबुपुरा पुलिस को अज्ञात चोरों द्वारा चोरी की घटना की सूचना मिली। सूचना मिलने के बाद पुलिस अभियुक्तों की तलाश में हर जगह दबिश देकर छानबीन उन्होंने शुरू कर दी थी। पुलिस खेड़ा अंडरपास के पास से चेकिंग के दौरान चोरी में शामिल 3 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया है, जिसमें से एक अभी फरार है, जिसकी खोज पुलिस के द्वारा की जा रही है। पुलिस उनके पास से चोरी का सारा माल बरामद कर लिया है।
तो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, चोरी का सारा सामान भी बरामद कर लिया है। कोतवाली रबुपुरा की तस्वीर है नोएडा की। पुलिस को बड़ी कामयाबी यहां पर मिली है। और फिलहाल बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।